आपके घर में भी ऐसे लोग होंगे जिनको बैंगन की सब्जी पसंद नहीं आती है तो आज बनाएंगे बैंगन नई अन्दाज में आपको बनाने मज़ा आएगा उनको खाने मज़ा आएगा तो चले मिलके बनाते हैं यहां पर लिए हमने एक पैन और इस पैन में डाल रहे हैं मुफली के दाने यह कच्छे मुफली के दाने हैं एक चौथाई कप और जब भी मुफली के दाने या फिर बादाम या फिर काजु आप भूनते हैं हमेशा लो टू मीडियम फ्लेम पे ही भूना जाता है क्योंकि अं मुफली हो चुकी है एक बड़ा चंबच यहां पर साबुत धनिया एक छोड़ा चंबच जीरा दस बारा काली मिच के दाने इन मसालों को भी मुफली के साथ भूनना है लो फ्लेम पे लगबग 30 सेकेंड यहां पे हुए हैं और मसालों में बहुत अची खुश्बू आने ल में अमकर मिले इसको खाना चाहिए किसी भी रूप में तिल को भूनकर आप आटे में भी डाल सकते हैं तिल को दालने के बाद मुश्किल से 1-2 मिनिट और भूना है तिल की बहुत अची खुश्बू παंण लोगए है तिल भी हलका सा नहीं और दू तो गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए, फटा फट से दूसरे बर्तन में इसको खाली करना होगा क्योंकि पैन हमारा गरम है तो यहां पर मसाले जल जाएंगे मसाले यहां पर ठंडा हो चुका है एक मिक्सर ग्रेंड में डाल के इसको क्रश करना है पूरी तरह से पेस्ट नहीं बनाना है यह मसाला यहां पर दरदरा मैंने पीस लिया है आधा मसाला मिक्सर ग्रेंड में रहने देंगे और आधा प्लेट में निकाल देंगे मसाले के साब से थोड़ा सा नमक, थोड़ा लालमेच पाउडर कलर के लिए, एक चौथाई चूटी चम्मा से भी कम हल्दी पाउडर कलर के लिए, अब इस मसाले को हम मिक्स कर लेंगे या पे, यह जो मसाला तेयर हुआ है, यह बैंगन के अंदर जाएगा, और यह जो मसाला ह काम अब बैंगन की कटिंग कर लेते हैं यहां पर हमने आधर किलो बैंगन लिये हैं बैंगन में लंबे वाले इसमाल कर रहा हूं चोटे वाले जो बैंगन आते हैं उनका भी इसमाल कर सकते हैं पर इस बात का ध्यान रखना है कि बहुत जाद मोटे ना हो इनका साइज बहुत करते हैं क्या incompetence व्हुम्तुन प्राइल लगाना उंदर इसी तर से लगना किम तरना चाहिए। प्रुक्त प्री कि ढ़ने जाल्ड आ हो क्यों कि दो बिया हु logar nou अंदर तक यह मसाला जाना चाहिए दरदरे मसाले की स्टफिंग बैंगन के अंदर अच्छी तरह से हो चुकी है अब बाकी की तियारी करते है बैंगन की ग्रेवी बनाने के लिए दो प्याज दस बारा लासून की कलिया दो हरिमिज एक इंच अधर कटुकड़ा और दो लाल-लाल से टमाटर अद्रग, गार्लिक और टमाटो इसका तो पेस्ट बनाएंगे हम इन दोनों को चॉप कर लेंगे प्याज को बारीक चॉप करना है यह पे बारीक चॉप करने के लिए बिल्कुल पास-पास में इसमें कट लगनी चाहिए जितना पास में कट लगेंगे इतना ज्यादा प्याज बारीक बनेगा जो मसाला हमने बचा के रखा था मिक्सर ग्रेंडर में उसी में हम अद्रग डाल देंगे अद्रग को भी छोटा-चोटा काट लेंगे लहसुन एड कर देंगे टमाटर भी इसी में इड कर देंगे इसका बना लेंगे बड़ी असा पेस्ट पानी डालने की कोई नीड नहीं है टमाटर में काफी पानी होता है और यहां पर में पेस्ट रड़ी हो चुका है इसकι फैसी रेड़ी हो चुका है अगर हमें फलक निपू और नमक डाल देंगे तो यहां पर का नेम्डाब टे। यहां और फिर वो कड़वापन देता है, गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है और बैंगन जल्दी से पक जाएं इसके लिए इसको कवर कर दिये जल्दी पक जाएंगे से क्योंकि कवर कर दिया है क्रिल भी होते रहेंगे दिर जरे करके तो यहां पर लगबग 5-10 मिनिट हो चले देख लेते हैं और बहुत ही अच्छी स्टीम इसमें बन गई थी यहां पर हमने इसको एक बार भी टर्न किया है चेक कर लेते हैं पका नहीं पका तो यह ऐसे ही पता लग रहा है यह हलका सा प्रेस करेंगे देखे कितना आसानी से दबड़ा है मतलब की अंदर का जो मि यहां पर अच्छी तरह से ग्रिल हो चुकी है नीचे वाली को ग्रिल करने के लिए हमने इसको पल्टा है और हलका था मसाला भी भूनेगा उसकी खुश्बू बहुत अच्छी आईगी लेकिन इसको पकाना नहीं है क्योंकि अलड़ी पका वाईए देखे ग्रिल करने के लि तेस्ट बहुत ही गजब का रहा है इसको किसी मसाल या ग्रेवी की जरुवत नहीं है आप ऐसे भी खा सकते हैं तो इसको निकाल लेते हैं यहां पर लिए एक पैन इसमें डाल रहे हैं तीन बड़े चमज तेल के ओल यहां पर गरम हो गया तो सबसे पहले एक छोटा चमज राही तड़काएंगे यहां पर राही तड़कने के बाद में आदी चोटी चमज हींग उसके तुरंट बाद प्याज प्याज की बाद करी पत्ता और इसको हाई फ्लेम पर सौटे कर लेंगे अनियन यहां पर गोल्डन ब्राउन हो चुका है यह देखिए बिल्कुल सिमट उसके एक तरफ आ गया है तो अब बाकी मसाले एड करते हैं आपे बड़िया सा कलर आ जाया है तो कश्मीरी लाल मिच पाउडर एक चोटा चमज इस पाईसी नहीं होता है लेकिन बड़िया आदी चोटी चमज हल्दी पाउडर सूखे मसालों में हम दो ही चीज डाल रहे है बाकी हम आल्रेडी पीसा हुआ है, मिक्स रिचे करेंगे टेल चाहरें, अब जाएगा श्रभ्य थाट पेस्थ गयुए तेलों है बाकि पिस्थ फेचा है। मतलब मसाला हमारा यहाँ पक चुका है अब पानी एड कर लेते हैं यहाँ पानी लग बग आधा कपके आसपास बहुत ज्यादा ग्रेवी वाला इटम नहीं बन रहा है इसमें लिप्टी वी ग्रेवी रहेगी क्योंकि हमने पीनट डाला है तो थिकनेस बहुत अच्छी आने धनिया में हर सब्जी में यह एड कर देता हूं क्योंकि धनिया मेरा फेवरेट है आपका क्या फेवरेट है कमेंट बॉक्स में जरू बताएं तो चलिए गैस की फ्लेम को बंद करते हैं सर्विंग भी देखनी है कैसे सर्विंग होती है सबसे पहले चटपटी सी ग्रेवी देखे कितना प्यारा आया है दिखने में कितनी अच्छी लग रही है और यह गर्मा गरम हमारे बैंगन वाह देखके मन कर जाए इसको खाने का हलका हलका सा ग्रेवी उपर से भी टच कर देता है अब बताएं इस तरह से सबजी सर्व करेंगे तो किसका मन नहीं करेगा खान दिखने में कितनी अच्छी लग रही है खाने में कितनी अच्छी लगेगी सिंपल सी चीज है